अगर किसी भी इंसान को ये पता चल जाए ना कि उसका व्लॉगर बनने का सपना एक दिन उसके लिए मेंटल टॉर्चर का रीज़न बन जाएगा, तो I am really very sure कि कोई भी इंसान ना व्लॉगर बनने की, सो कॉल्ड नामी गिरामी व्लॉगर बनने की, बड़ा इन्फ्लुएंसर बनने का सपना नहीं देखेगा। उसे यही लगेगा कम में रहो, संतुष्ट रहो, मानसिक शांति रहे। तो आज हम बात करने वाले हैं सुचिता के बारे में, यानी कि पूजा के बारे में। उनकी ये कम्युनिटी जब से मैंने देखी है, क्योंकि ये देखो सबके व्लॉग्स आप डेली सारे व्लॉग्स नहीं देख सकते। मैंने व्लॉग देखा था बट मैं पूरा नहीं देख पाई थी। और जिन रिएक्शन चैनल वाले के बारे में ये व्लॉग बनाई है ना, जिनके बारे में ये बात कर रही हैं, उनको तो मैंने देखा ही नहीं है, ये पता नहीं किन के बारे में बात कर रही हैं। अगर किसी को पता हो तो प्लीज़ उस चैनल का नाम मेंशन कीजिएगा मेरे कमेंट सेक्शन में, ताकि मुझे भी पता चले कि कौन है ये महान लोग। तो पहली चीज़ की ये कम्युनिटी मैं आप लोगों के लिए पढ़ती हूँ। मैं अपना ससुराल आ चुकी हूँ, भाई को देखने आना मेरी गलती थी, कुछ लोगों ने मुझे एहसास दिला दिया। अब कोशिश यही रहेगी कि मायके से कोई भी रिश्ता ना रखूँ, बहन होने का फ़र्ज़ ख़त्म। बहुत कोशिश किया संभालने की पर अब नहीं होगा। मेरे मायके में जब तक मेरे माँ पापा ज़िंदा हैं रिश्ता है, उसके अलावा मुझे किसी से कुछ नहीं निभाना। बहुत कुछ है पर समय आने पे सब क्लियर करूँगी। बात मेरे सेल्फ रिस्पेक्ट की है, बस सब ख़त्म। ये जो कम्युनिटी है ना, लोगों के लिए एक बहुत सारे लोग हैं जो अलग-अलग तरीके से इस कम्युनिटी को लेंगे। कुछ लोगों के लिए ये हेट कम्युनिटी भी हो सकती है, कुछ लोगों के लिए ये कंट्रोवर्शियल भी हो सकती है, लेकिन मेरे लिए ये बहुत इमोशनल कम्युनिटी है। एक लड़की के पूरे इमोशंस हैं। क्यों एक लड़की को ये बोलना पड़ता है कि मेरे मायके से रिश्ते ख़त्म? किस लेवल पे जाके वो लड़की बोलती है? जस्ट अपने आप को ना यहाँ पे इस कम्युनिटी को लिखते हुए उस फीलिंग को आप एक बार समझने की कोशिश कीजिए कि कब एक लड़की अपने किसी भी बेस्ट फ्रेंड से, बेस्टेस्ट फ्रेंड से कब ये बातें करती है कि यार मेरे मायके से सारे रिश्ते ख़त्म। कब? जब वो बहुत डीपली हर्ट होती है। और ये डीपली हर्ट जो है ये आ, क्या पूजा सिर्फ और सिर्फ अपने मायके वालों से हुई, क्योंकि उसे भी पता है कि प्रिंस के अंदर कितनी बचकानी हरकतें हैं। यहाँ सिर्फ और सिर्फ प्रिंस की बात नहीं है, कुछ ऐसे हमारी ही कम्युनिटी से, यानी कि रिएक्शन कम्युनिटी से ही ऐसे लोग हैं ना जो इस फैमिली में बहुत सारे डिस्प्यूट्स कराने का रीज़न है। बहुत सारे लोग उठ के चले भी आएंगे कि रिएक्शन वालों को ऐसा बोल रही है। जी हाँ, जो चीज़ें आपको नहीं दिखती उन चीज़ों के बारे में बात करने का क्या ही मतलब है।
क्यों ये बार बार पूछा जाता है कि जब भी तुम बेंगलोर से आती हो तो मायके क्यों चली आती हो? ये उसका डिसीज़न है, ये उसके फैमिली का डिसीज़न है। और जब ससुराल की फैमिली को वो अप ऑन कैमरा लेके नहीं आती हैं, ससुराल में वो जब भी जाती हैं, लास्ट ईयर ही जब वो ससुराल गई थी तो उनके ससुराल में बहुत बड़ा कुछ हुआ था, बहुत बड़ी घटना हुई थी जिसमें किसी की डेथ भी हो गई थी, लेकिन पूजा ने कुछ भी शेयर नहीं किया। तो ये उनकी पर्सनल चॉइस है कि उन्हें कहाँ के व्लॉग्स कितने और किस लेवल तक शेयर करने हैं। उन्हें ससुराल के व्लॉग्स नहीं शेयर करने हैं, ससुराल के लोगों को कैमरे पे नहीं लाना है। ये ससुराल वालों का भी डिसीज़न हो सकता है कि वो कैमरे के सामने कंफर्ट नहीं है, या ये हो सकता है कि उन्हें नहीं चाहिए इस तरीके का कैमरे के सामने आके नेम फेम और बातें, इस वजह से। और उन्हें अच्छे से पता है कि अगर एक फैमिली पूरी की तर, पूरी तरीके से अगर उस पर आती है, सोशल मीडिया पे आती है, तो उसकी क्या ही छवि बन जाएगी, कितनी सारी कंट्रोवर्सीज फेस करनी पड़ेंगी। वो जो भी रीज़न हो, अगर वो फैमिली यानी कि सुचिता के ससुराल की फैमिली कैमरे पे नहीं है तो हम में से किसी को भी ये राइट नहीं है ना कि, क्योंकि आप रिएक्शन सिर्फ उन्हीं चीज़ों पे देख सकते हो जो आपको व्लॉग्स में दिखता है। व्लॉग बेस्ड रिएक्शन उसे बोलते हैं और व्लॉग बेस्ड रिएक्शन ही देने चाहिए। आप कैमरे के पीछे आपको किसी ने कुछ भी बता दिया, आपको इंस्टाग्राम पे, आपको फेसबुक पे, आपको कहीं कहीं, या आपके दिमाग में ही कुछ चीज़ें चली आई, आपकी पर्सनल खुन्नस है कि आपकी ननद तीसरे दिन चली आती है, या फिर आपको अपने मायके अपने ससुराल वालों से पांच बार पूछ के जाना पड़ता है। पहले सिविल कोर्ट को लेटर लिखो, उसके बाद हाई कोर्ट में जाओ, फिर हाई कोर्ट की सेकेंड बेंच में जाओ, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाओ, तब जाके आपको पारित होता है कि आप मायके जा सकते हो। तो यही प्रोसेस आप हर एक लड़की के साथ, हर एक बहू के साथ क्यों चाहते हो? क्यों चाहते हो भला कि ये सारे प्रोसेस हर एक लड़की के साथ फॉलो हो? उसे भी बार बार स्टेप बाय स्टेप सबसे पूछना पड़े और तब जाना पड़े। और ये आप कैसे डिसाइड कर लेते हो खुद से ही बिना देखे, क्योंकि इनकी फैमिली से, इनके ससुराल की फैमिली से कोई भी कैमरे पे नहीं है जो ये कहने आए कि ये हमसे बिना पूछे आई थी। और जब सुचिता ने यानी कि पूजा ने पहले खुद ही बोल दिया है कि हाँ मेरे ससुराल वालों ने ही बोला था कि आप जाओ या आप मतलब आप आ जाओ और आपको सीधे डायरेक्ट सिवान ही जाना चाहिए, ससुराल आने की पहले ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे आपकी नीड पहले है, आपको वहाँ जाना चाहिए, जहाँ पेशेंट है वहीं तो इंसान जाएगा। और इतने समझदार सब हैं, ये उनकी आपसी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है। तो फिर ये कुछ रिएक्शन चैनल वाले कौन हैं भैया जिन्हें सब कुछ जानना है? और क्या आप दूध के इतने ज़्यादा धुले हुए हो, आप इतने संस्कारी हो कि आप डेली सुबह शाम उठ के और घर वालों के जो आपके जितने भी बड़े घर वाले हैं, आपसे बड़े हैं या आपसे छोटे हैं, आपके घर में जितने भी सदस्य हैं, सास हैं, ससुर हैं, ननद है, नंदोई हैं, देवर है, देवरानी है, जेठ है, जेठानी है, भाभी है, माँ है, बाप हैं, जो भी हैं, एक्स वाई जेड, सारे रिश्तेदारों के, सारे रिश्तों के आप सुबह शाम पाँव पखारते हो, घी के दिए जलाते हो, तिलक चंदन करते हो और उनके आगे माथा रगड़ते हो। इस, इसी में आपकी पूरी दिनचर्या बीतती है। उनके चरणों को धुलते हो और उसी चरणामृत का पान करते हो। तो इस लेवल का संस्कार जो है ना, इस लेवल की चीज़ें आप सबसे उम्मीद भी मत करो, सब नहीं कर सकते, सबके पास बहुत सारे काम हैं। और जिनके चरण धुल के आप दोनों समय पीते हो, शायद वो भी इतने फ्री होंगे कि उन्हें बस आपके, आपसे अपने चरण धुलवाने का ही इंतज़ार रहता होगा। वो आसन पे बैठे रहते होंगे, कब आओ और अपने संस्कारों की नदी बहाते हुए उनके चरणों को धुलो, उन्हें दीपक घी के दिए दिखाओ, उनकी आरती करो और उनके मनोहार करो, उनका पूजा पाठ करो और उन्हें भोग लगाओ, सारा कुछ करो। उन, वो भी वेले निठल्ले ही होंगे, उनके पास भी कोई काम नहीं होगा। लेकिन सबकी फैमिली ऐसी नहीं होती है, सबके पास काम होते हैं, सबकी अपनी अपनी लाइफ है, सबकी अपनी अपनी लाइफ स्टाइल है और सबके पास इतना वेला खाली टाइम नहीं है कि वो वो ये सोचें कि ये पूजा आई तो मुझसे बिना पूछे चली आई, क्यों मुझसे बिना पूछे चली आई, इसे मुझसे पूछ के आना चाहिए। अच्छा मुझसे नहीं पूछा तो अपनी भाभी से पूछा होगा, वो अपनी वाइफ से भी पूछने जाए, तुमसे पूछा था, अच्छा तुमसे नहीं पूछा था, अच्छा पापा से पूछा होगा। तो इतना टाइम सबके पास नहीं होता है भाई, सब सब अपनी अपनी लाइफ में बिज़ी हैं और सबको, सबकी ना फैमिली का एक वो होता है कि वो किस तरीके से रहते हैं, लाइफ स्टाइल सबकी होती है कि वो उसी लाइफ स्टाइल में रहते हैं और उन्हें उसी तरीके से रहना पसंद होता है। नॉर्मल तरीके से वो अपनी चीज़ों को लेके चलते हैं। सबकी घर में ना इस तरीके से खींचतान नहीं होती है कि एक ही बात को हम लेके एक सिरा तुम खींच रहे हो, दूसरा सिरा हम खींच रहे हैं। सबकी अप, कुछ फैमिलीज़ ऐसी भी होती हैं जो बहुत अच्छे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ रहती हैं और हम यही होप करेंगे ना कि जहाँ पे जिस फैमिली में एटलीस्ट पूजा के ससुराल में अगर किसी भी तरीके की कोई कंट्रोवर्शियल सिचुएशन नहीं है, जिसके लिए ही वो लड़की अपने ससुराल वालों को व्लॉग्स में नहीं ले आती है बहुत बार, ता क्यों? क्योंकि यही ये जो सारे लोग हैं ना, जितने भी निगेटिव कमेंट करने वाले, निगेटिव माइंडसेट के लोग हैं, वो आके और क्वेश्चन करने लगेंगे या बोलने लगेंगे या चीज़ वो चीज़ों को, छोटी छोटी चीज़ों को फिगर आउट करने लगेंगे। अच्छा माँ को लाल साड़ी दी, देवरानी जेठानी को नीली साड़ी दे दी, देखो देखो ये अपनी माँ को ज़्यादा प्यार करती है तभी तो माँ को लाल साड़ी दी, देवरानी को नीली साड़ी दी। इस तरीके की बातें जो करने वाले लोग हैं ना, इन्हीं लोगों के डर की वजह से ये अपनी ससुराल की फैमिली का कचरा नहीं बनाना चाहती। और जो लड़की अपनी ससुराल की रिस्पेक्ट करना चाहती है ना, प्लीज़ उसके माइंडसेट को इतना ख़राब मत करो, इतना डिस्टर्ब, इतना डिस्ट्रैक्ट मत करो कि वो लड़की अपने ससुराल वालों के लिए कुछ बोले या आज जिस तरीके से कम्युनिटीज़ पूजा ने पोस्ट की है ना, मैं पूजा के सारे इमोशंस को पढ़ सकती हूँ। एक लड़की ना सिर्फ अपने भाइयों के प्यार के लिए उतने दूर से अपने मायके आई। मायके आने के बाद जो भी चीज़ें हुई, क्योंकि बड़े भाई को देखने आई, छोटे भाई ने कितना प्यार दिया, छोटी भाभी ने कितना प्यार दिया, इस पे तो खैर बात नहीं करो तो ठीक है, क्योंकि कंट्रोवर्सी और ज़्यादा बढ़ेगी। और वही कर किया भी पूजा ने कि पूजा ने कुछ चीज़ों को कहना तो चाहा बट वो रुक गई, कहते कहते रुक गई। उसे नहीं अच्छा लगता है कि गले में हमारे खराश हुई है तो हम दिखाएं कि गले में डॉक्टर ने बोला है कि बहुत टेंशन हो गया है, गले में टेंशन हो गया है और ठंड लगने में टेंशन हो गया है। ऐसा सब कुछ भाई पब्लिक को भी दिखता है कि आप कहाँ पे फेक हो और आप कहाँ पे रियल हो। तो प्लीज़ अपनी आँखों को खोलिए, ज़ुबान खोलने से ज़्यादा ज़रूरी है अपनी आँखें, अपना दिल, अपना दिमाग खोलना और फिर चीज़ों को एनालाइज करना। रिएक्शन देने का मतलब ये नहीं है ना कि आप कुछ भी यार सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव चीज़ों को ही बोलो। आप उस लड़की के पॉजिटिव एफर्ट को देखो, छोटा सा बच्चा छोड़ के आई है, छोटा सा बच्चा, और सिर्फ और सिर्फ अपने भाई के प्यार के लिए आई है। किस लेवल तक हर्ट होने के बाद ये कम्युनिटी डाली है, इस इस पेन को आप फील भी नहीं कर सकते हो। बिकॉज़ अगर आप इस पेन को फील कर सकते हैं ना तो उस लड़की को इस टाइम पे तो टॉर्चर बिल्कुल भी नहीं करते, क्योंकि एक छोटे से बच्चे को जो माँ छोड़ के आई होती है ना, उसके पास अपने बच्चे से रिलेटेड भी बहुत सारे इमोशन होते हैं। चलिए फ्रेंड्स, व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं।